सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी टेबलेट के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग पेट संबंधी बीमारियों को ठीक करने के लिए लिया जाता है और यह टेबलेट दो अलग अलग दवाओं का कॉम्पोजिशन है। वे दवाइयां हैं chlordiazepoxide तथा clinidium bromide. हम जानेंगे इस टेबलेट में ये दोनों ही दवाइयाँ क्या है, किस तरह से ये कार्य करती है, क्या Strength में ये मिलाई जाती है, किस नाम से हम इस टेबलेट को मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, किन किन पेट की बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है, कितनी मात्रा में यह दवा मरीज को दी जाती है, किन किन मरीजों को इस दवा को नहीं लेना चाहिए, साइड इफेक्ट क्या होते हैं और भी इसके अलावा कोई महत्वपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में जानेंगे। इसलिए वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए ऐसे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। यह टेबलेट एक fixed combination tablet है। इस टेबलेट में जो chlordiazepoxide है यह बेंजोडाइजेपिन क्लास की दवा है जो मुख्य रूप से मस्तिष्क पर कार्य करती है। यह हमारे मस्तिष्क में केमिकल मैसेंजर गाबा की एक्टिविटी को बढ़ा देती है, जिस कारण से जो हमारे मस्तिष्क की नर्व सेल है इसकी एबनॉर्मल एक्टिविटी तथा एक्सेसिव एक्टिविटी को कंट्रोल किया जा सके। तथा इसमें जो दूसरी दवा है clinidium bromide, यह एंटी मस्करेनिक टेबलेट तथा एंटी कोलिनर्जिक टेबलेट है जो मुख्य रूप से स्टोमक तथा इंटेस्टाइन के स्मूथ मसल्स पर कार्य करती है। यह स्मूथ मसल को रिलैक्स करने का कार्य करती है। यह abdominal cramps, abdominal pain, abdominal spasm, पेट का फूलना, इंटेस्टाइन में मरोड़ चलना, इन सभी को ठीक करने का कार्य करती है। अब यहाँ पे एक दवा तो ब्रेन पे काम करती है, दूसरी दवा स्टोमक के स्मूथ मसल पर कार्य करती है। इन दोनों को साथ में क्यों मिलाया गया, इसका क्या कारण है, तो इसको हम इसके यूजेस के पार्ट में जानेंगे, जिससे कि आपको समझने में थोड़ी आसानी रहेगी। अब हम इसकी दूसरी डिटेल जान लेते हैं। अगर इस टेबलेट में दोनों दवाओं की स्ट्रेंथ की बात करें तो इसमें जो chlordiazepoxide है ये 5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मिलाई जाती है और जो clinidium bromide है यह 2.5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मिलाई जाती है। अब जब भी आप इसको मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो आपको इस नाम से तो मिलेगी नहीं, आपको ब्रांड नेम की आवश्यकता होगी। तो ब्रांड नेम को भी हम साथ में जान लेते हैं। कुछ इसके Popular brand name है, जिसमें सबसे पॉपुलर ब्रांड है librax tablet, जिसको आप सभी भलीभांति जानते हैं। इसके अलावा Equirex tablet, Normaxin cc tablet, Spasril tablet तथा Gutrex tablet, यह इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपके एरिया में मिल जाए, जो भी आपको आसानी से मिले उसे आप खरीद सकते हैं। यहाँ पे जो सभी ब्रांड्स है इसके बॉक्स पर या स्ट्रिप पर आप देख पा रहे हैं ऊपर NRX लिखा है जो रेड कलर में। इस NRX का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब है यह दवा नारकोटिक ग्रुप की दवा है जिसे सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की सलाह पे ही प्रयोग लेना चाहिए। साथ ही मेडिकल स्टोर पर इस दवा को बिना डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन पे नहीं दिया जाता है। तो आप भी इस टेबलेट को सिर्फ डॉक्टर की सलाह पे खरीद कर ही प्रयोग लें।
अगर इस टेबलेट के प्राइस की बात करें कितने रुपए में मिल जाती है, तो यह टेबलेट अगर प्रति टेबलेट प्राइस की जाने तो 3 रुपये से लगाकर 5 रुपये मिल जाती है। अलग अलग कंपनी की पैकेजिंग अलग होती है, कोई 10 टेबलेट की स्ट्रिप है, किसी 15 की, किसी की 25 की, तो हो सकता है स्ट्रिप की जो प्राइस है अलग हो सकती है, लेकिन जो प्रति टेबलेट प्राइस है वो 3 रुपये से लगाकर 5 रुपये ही रहेगी। अब वीडियो में आगे इसके यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि शुरुआत हमने जाना ही था, यह जो clinidium bromide है स्टोमक से रिलेटेड समस्या को ठीक करने का प्रयोग लिया जाता है। तो स्टोमक तथा इंटेस्टाइन से जुड़ी हुई समस्या है उसको ठीक करने के लिए इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। मुख्य बीमारी जिसमें IBS irritable bowel syndrome है, इसमें इंटेस्टाइन में सूजन आ जाती है, इंटेस्टाइन में दर्द होने लग जाता है, व्यक्ति को कॉन्स्टिपेशन होना, किसी किसी को दस्त लगना, इंटेस्टाइन का जो मूवमेंट है वो थोड़ा फास्ट हो जाता है, इस तरह की समस्याएं होती है। और यह समस्या सुनने में थोड़ी नॉर्मल लग रही है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा परेशान करने वाली समस्या है। साथ ही पेट में फुलाव भी कई बार व्यक्ति को लगता है। तो इस IBS की समस्या को ठीक करने के लिए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। IBS के अलावा कुछ अन्य बीमारियां भी जिसमें इसका प्रयोग लिया जाता है, जैसे कि पेप्टिक अल्सर डिजीज़। यदि किसी व्यक्ति को डिओडिनल या स्टोमक अल्सर हो जाए तो उस अल्सर को ठीक करने के लिए उसके ट्रीटमेंट में सपोर्टिव मेडिसिन के रूप में यह दवा दी जाती है। किसी व्यक्ति को एक्यूट एंटीरियर कोलाइटिस नाम की बीमारी हो गई हो, जो भी इंटेस्टाइन डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी हुई बीमारी है, इसमें छोटी आंत तथा बड़ी आंत में समस्या रहती है, तो इसको ठीक करने के लिए भी इसे दिया जाता है। साथ ही एक बात यहाँ पे ध्यान रखिए, जो एंटीरियर कोलाइटिस है तथा अल्सरेटिव कोलाइटिस है, जो इंटेस्टाइन में छाले हो जाते हैं, इस तरह की समस्या है, तो उसमें इस दवा को बहुत ही ज़्यादा सावधानी के साथ दिया जाता है। जितनी मात्रा डॉक्टर ने पेशेंट को एडवाइस की उतनी ही मात्रा ले, थोड़ी भी ज़्यादा नहीं ले, समस्या कर सकती है। तो ओवरऑल इंटेस्टाइन से जुड़ी हुई जो समस्या है उसमें इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। अब हम यहाँ पर यह बात भी जान लेते हैं, इन दोनों दवाओं को इस टेबलेट में मिक्स क्यों किया गया है। एक तो मस्तिष्क पे कार्य करती है, दूसरी पेट पे कार्य करती है, दोनों को एक साथ डालने का क्या मतलब रहा। तो जब भी किसी व्यक्ति को इंटरनल ऑर्गन की बीमारी हो जाती है तो उस बीमारी में व्यक्ति को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। समय रहते उसको ठीक कर लिया जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन समय रहते उसको ठीक नहीं करें तो वो सीवियर हो जाती है, जिस कारण से व्यक्ति को एंजाइटी होना, टेंशन होना यह भी शुरू हो जाता है, जिसको रोकने के लिए डॉक्टर द्वारा अलग दवाओं को देना आवश्यक हो जाता है। इसी कारण से इस बीमारी से जुड़ी हुई जो टेंशन तथा एंजाइटी है उसको रोकने के लिए यह दवा chlordiazepoxide इस क्लिनिडियम के साथ में मिलाई गई है। उम्मीद करता हूँ शॉर्ट में तथा आसान भाषा में आप इसे समझ पाए होंगे। अब जान लेते हैं इस टेबलेट के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं। तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को मुंह में सूखापन लगना, धुंधला दिखाई देना, पेशाब संबंधी समस्या होना, स्लीपीनेस, नींद आई जैसा लगना, डिजीनेस होना, पाचन क्रिया का कुछ डिस्टर्ब हो जाना, यूरिन का कलर चेंज हो जाना, मम्मी रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन भी व्यक्ति को हो सकता है, क्योंकि जो क्लिनिडियम है जो इंटेस्टाइन की जो मूवमेंट है इसको भी स्लो करता है, तो कॉन्स्टिपेशन व्यक्ति को हो सकता है। इस तरह की समस्याएं साइड इफेक्ट रूप में देखी गई है। यदि ये या इसके अलावा दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद कर अपने डॉक्टर से मिले, जैसे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब वीडियो क्लास में जान लेते हैं इस टेबलेट को क्या डोज में लिया जाता है, कितनी मात्रा में लेते हैं और इसको लेते समय क्या क्या सावधानी रखनी होती है। तो जो कॉमन रिकमेंडेड डोज है उसमें एक टेबलेट सुबह तथा एक टेबलेट शाम को लेने की सलाह दी जाती है और अगर सीवियर स्थिति किसी व्यक्ति की है तो दिन में 3 बार भी इसे दिया जाता है। यह टेबलेट हमेशा खाने के पहले लेने की सलाह दी जाती है और जब रात की इसकी डोज लेते हैं तो उसको सोते समय ले सकते हैं। इस टेबलेट को सामान्यतः 10 दिन तक दिया जाता है और ज़्यादा आवश्यकता हो तो इसे लंबे समय तक भी दिया जा सकता है। जब भी यह टेबलेट आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करें तो यदि आप प्रेग्नेंट हैं या प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रही हैं, यदि आपकी उम्र 18 साल से कम है, आपको किडनी की कोई सीवियर डिजीज़ है, आप अल्कोहल का बहुत ज़्यादा सेवन करते हैं, तो इसके बारे में अपने डॉक्टर को ज़रूर से बताएं, जिससे कि आपको यह टेबलेट नहीं लिख के कोई दूसरी टेबलेट लिख दे या इसकी आवश्यकता हो तो डोज एडजस्ट करके लिखी जा सके। और जब आप यह टेबलेट लेते हो तो आपको कुछ बातें विशेष तौर से ध्यान रखनी है। आपको ड्राइविंग नहीं करनी है, हैवी मशीनरी पर कार्य नहीं करना, ना ही अल्कोहल का सेवन करना है। यदि ये करते हैं तो आपको कुछ समस्या हो सकती है। तो इस सावधानी के साथ आप टेबलेट का प्रयोग करें, आपकी बीमारी जल्दी ही ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों यह पूरी जानकारी थी chlordiazepoxide तथा clinidium bromide tablet के बारे में, जिसको आप librax tablet के नाम से जानते हैं। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जोर से दबाएं। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.